इस लेक्चर के अंदर हम data preprocessing के जो स्टेप है जिसको हम डेटा encoding बोलते हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। डेटा encoding या फीचर encoding सेम अल्फाज हैं। फीचर तब हम बोलते हैं जब हम डेटा के कॉलम्स को फीचर्स में ले जाते हैं और डेटा के जो कॉलम्स हैं उनको कुछ कॉलम्स को हम लेबल्स में ले जाते हैं। तो फीचर encoding क्या होती है या डेटा encoding क्या होती है या कॉलम encoding क्या होती है, ये सभी चीज़ों के सेम नाम है। मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ और इस चीज़ को हम और भी अंदर डेप्थ में जाके देखते हैं। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है जनाब, और यहाँ पे आप देख सकेंगे कि हमारे पास जो पहला कॉन्सेप्ट है आज का, that is feature encoding. और अक्सर औकात फीचर के बजाय आपको ये डेटा encoding के थ्रू आपको यही लफ्ज़ मिलता है। फीचर क्यों हम बोलते हैं और डेटा क्यों बोलते हैं, आपको भी पता है कि जब आप एक Machine Learning का मॉडल ट्रेन करने वाले होते हैं तो आपके पास एक्स जो होता है वो फीचर्स होते हैं और वाई जो होता है वो लेबल्स होते हैं। और यूजुअली आप इनकोड करते हैं एक्स को, यानी कि जितने भी आपके इनपुट होती है डेटा की, ठीक है। सो फीचर्स को हम देखते हैं। फीचर्स को देखने के लिए हमारे पास जो मेन चीज़ है encoding, वो पहले समझते हैं कि ये क्या होती है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे A B C D E F G H ये लिखता हूँ और एक साइड पे मैं इसको लिखता हूँ ज़ीरो, ठीक है। दूसरी साइड पे मैं लिखता हूँ I J K L M N O P Q और यहाँ पे लिखता हूँ वन। फिर इसी तरीके से मैं आगे लिखता हूँ R S T U V W X Y and Z और इसको मैं लिख देता हूँ टू। अब अगर आप गौर करें, लेफ्ट साइड के ऊपर सारी की सारी हमारी ए बी सी आ गई है, अगर ये एक कॉलम है ए बी सी का कॉलम, ठीक है। और मैं अगर कहूँ कि यही ए बी सी सारी की सारी आप ज़ीरो, वन और टू नंबर्स के अंदर भी लिख सकते हैं। So that's called feature encoding. यानी कि आप क्या करते हैं, अपना जो कैटेगोरिकल डेटा है उस डेटा को न्यूमेरिक डेटा से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और फीचर encoding का मतलब ये होता है कि कैटेगोरिकल डेटा को न्यूमेरिक डेटा के अंदर लिखना। से फॉर एग्जांपल इसकी मिसाल मैं आपको एक और देता हूँ। यहाँ पे हमारे पास एक डेटा है जहाँ पे लिखा गया है नाम। से फॉर एग्जांपल मैं लिखता हूँ अम्मार, हमज़ा, फिर लिखता हूँ एहतिशाम, फिर लिखता हूँ मैं हारिस। सो ये मैंने चार नाम लिखे। अब आपको भी पता है कि जब मैं चार के चार नाम कैटेगोरिकल वेरिएबल्स में इस तरीके से लिखता हूँ, ये नॉमिनल कैटेगोरिकल वेरिएबल है क्योंकि नेम्स है, और यहाँ पे इसी डेटा को मैं कन्वर्ट करता हूँ किसी नंबर में, तो मैं इसको बोल सकता हूँ अमार जहाँ पे आएगा वहाँ पे वन आएगा, हमज़ा टू, थ्री एहतिशाम एंड फोर हारिस, ठीक है। अब आप, आप अगर गौर करें तो हमने सेम चीज़ों के छोटे छोटे न्यूमेरिक नेम रख दिए। इसका मतलब ये है कि जब आप अपने डेटा के कैटेगोरिकल वेरिएबल्स को न्यूमेरिक वेरिएबल्स के अंदर लिखते हैं, दिस इज़ कॉल्ड encoding. और उसके कई तरीक़ेकार हैं, ठीक है। एक तरीका तो ये है कि मैं यहाँ पे इसको डेटा को डायरेक्टली इस तरीके से इनकोड करके लिख दूँ। एक तरीका ये है कि मैं यहाँ पे डेटा को इसी को जब इनकोड करूँ तो मैं यहाँ पे लिखूँ अम्मार, यहाँ पे आ जाए वन, फिर आ जाए सारे के सारे ज़ीरो। फिर मैं अगला लिखूँ हमज़ा, यहाँ पे आ जाए वन, फिर आ गए ज़ीरो। फिर इसी तरीके से एहतिशाम का वन यहाँ पे आ जाए, फिर इसी तरीके से हमारे पास लास्ट जो हमारे पास हारिस है उसका वन इस तरीके से आ जाए। ये भी एक इनकोडिंग का तरीका है और अगर आप गौर करें तो ये हमें एक मैट्रिक्स दे रहा है विच इज़ कॉल्ड, अगर आप गौर करें डायगोनल पे वन आए तो ये हमारे पास एक मैट्रिक्स की फॉर्म बन रही है, ठीक है। सो यूजुअली ये क्या कर रहा है, ये हमें सेम इनकोडिंग को एक डिफरेंट वे में आगे लेके जा रहा है। अब तीसरी इनकोडिंग की टाइप ऐसी है, पहले तो हमने सात सादा से नंबर दे दिए, दूसरे में हमने क्या किया डिफरेंट कॉलम्स बना के हर नाम के, अम्मार का, हमज़ा का, एहतिशाम का, एहतिशाम और लास्ट पे हमारे पास हारिस, इन सभी का सेपरेट कॉलम बनाया, इन सभी सेपरेट कॉलम्स के थ्रू उनके नाम दे दिए। अब पहला हमने सिंपल वन टू थ्री फोर बोला, फिर हमने इस तरीके से एक एक कॉलम दे दिया हर एक डेटा को। फिर एक और इनकोडिंग होती है, उसको क्या बोलते हैं कि हमज़ा यहाँ पे सबसे बड़ा है, तो मैं क्या करूँगा, हमज़ा को एक नाम मैं इनकोडिंग करके दूंगा, लेकिन हमज़ा जब भी आएगा वो वन पे आएगा। फिर एहतिशाम बड़ा है तो एहतिशाम का दूसरा आएगा, अम्मार तीसरे नंबर पे है एंड हारिस चौथे नंबर पे है। So this is called another type of encoding जिसको हम ऑर्डिनल इनकोडिंग बोलते हैं। यानी कि आप ऑर्डर खुद से डिफाइन करें, आप खुद से बताएं कि इसका पहला ऑर्डर है, इसका दूसरा ऑर्डर है, इसका तीसरा ऑर्डर है और इसका चौथा ऑर्डर है। यहाँ पे कोई ऑर्डरिंग नहीं थी, सिंपली इनकोडिंग होगी। यहाँ पे ऑर्डर के साथ इनकोडिंग है और यहाँ पे कॉलम के साथ इनकोडिंग है। ये तीन चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी। अगर आपको समझ आ गई हैं तो अब इसको हम बारी-बारी देखते हैं कि ये कौन-कौन सी इनकोडिंग की टाइप्स हैं। पहली इनकोडिंग, जब भी आप कैटेगोरिकल वेरिएबल्स को न्यूमेरिक वेरिएबल के अंदर कन्वर्ट करते हैं उसको हम बोलते हैं लेबल को इनकोड कर देना, लेबल इनकोडिंग, ठीक है। लेबल इनकोडिंग या लेबल इनकोडर, जब हम जो इस काम को करेगा उसको हम एस के लर्न के अंदर बोलेंगे लेबल इनकोडर, लेबल एनकोडर। तो आपको भी पता है कि लेबल इनकोडिंग क्या करेगी, सिंपली आपके डेटा को न्यूमेरिक डेटा में कन्वर्ट कर देगी, सही है। अब फॉर एग्जांपल हमारे पास यहाँ पे जो ऊपर नाम थे, जब हमने इनको वन टू थ्री फोर में कन्वर्ट किया, ये वाला वन, ये वाला टू, ये वाला थ्री, ये वाला फोर, एवं स्टार्ट से एंड तक खुद ब खुद इसे बोला कि अपना ऑर्डर डिसाइड कर लो और ये कन्वर्ट कर दिया। This was called as label encoding, label encoding, ठीक है, यहां तक समझ आ गई। अब अगली चीज हमारे पास होती है one hot encoding. One hot encoding, इसका मकसद आपको मैं समझाता हूं वन हॉट कहां से निकला है। ये एक कॉलम है, इस कॉलम में जितनी भी रोज हैं उसमें से एक हॉट रो होगी, यानी कि यहाँ पे अगर ज़ीरो है, सॉरी यहाँ पे अगर वन है तो ये ज़ीरो होगा, यानी कि एक ही हॉट वैल्यू होगी, दूसरे में यहाँ पे, तीसरे में यहाँ पे, चौथे में यहाँ पे। सो अगर आपके पास चार कॉलम आ रहे हैं उसमें हर दफ़ा एक वैल्यू जो है वो हॉट होगी, लाइक this. Hot से मुराद ये है कि उसकी वन वैल्यू होगी, और जैसे मैंने आपको बताया कि जितनी ज़्यादा रोज़ होंगी उस हिसाब से आपके पास अगर चार वैल्यूज़ हैं तो उसका आइडेंटिटी मैट्रिक्स बन जाएगा। जब तक ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स नहीं बनता तब तक आपकी वैल्यू काउंट इन होती जाएंगी, यानी कि मेरे पास यूनिक वैल्यूज़ एक कॉलम में चार ही हैं, ठीक है, तो ये इसका आइडेंटिटी मैट्रिक्स यहीं पे ख़त्म हो जाएगा। अगर दोबारा से स्टार्ट हो गया इसका मतलब रेपिटेशन में वैल्यूज़ आ रही हैं। सो आपके पास इसमें आइडेंटिटी मैट्रिक्स बन जाता है। And then if you see here one hot encoding की टाइप यही है कि आप सारे कॉलम्स को सेपरेट कर दें, सारी वैल्यूज़ के सेपरेट कॉलम बना दें और फिर उसको इनकोड करें। This is called one hot encoding, सही है। फिर हमारे पास एक और आती है जिसको बोलते हैं ऑर्डिनल encoding. ऑब्वियसली आपको समझ आ गई होगी कि लेबल encoding करते हुए अगर आप एक ऑर्डर यहाँ पे मुख्तस कर दें कि जनाब इस ऑर्डर के बगैर तो काम नहीं चलेगा, जो हमने यहाँ पे किया था कि हमज़ा सबसे बड़ा भाई है, एहतिशाम उससे छोटा, अम्मार उससे छोटा है, एंड then Haris उससे छोटा। So you can actually define the order inside your encoding. अब आप इसमें ऑर्डिनल वेरिएबल्स को भी इनकोड कर सकते हैं। ऑर्डिनल वेरिएबल्स क्या होते हैं आपको भी पता है कि अगर लो है तो इसका आप एक में कन्वर्ट कर देंगे, अगर कोई वैल्यू जिसमें हाई लिखा हुआ है इसको आप दो में कर दें, ठीक है, और बल्कि इसको ऐसे कर लेते हैं लो मीडियम हाई कर लेते हैं, तीन कैटेगरीज बन जाएंगी ना हमारे पास, लो मीडियम एंड हाई। तो ये हमारे पास वन टू थ्री इस तरीके से encoding हो जाएगी। This is called ordinal encoding. और इसमें ऑर्डर मैटर करता है। और आपको भी पता है अक्सर औक़ात जब आप ऑर्डर की बात कर रहे होते हो तो ऑर्डर मैटर क्यों करता है, क्योंकि ऑर्डिनल कैटेगोरिकल वेरिएबल वो होगा जो हमने पिछले दिनों पढ़ा था। यहाँ पे मैं चाय की चुस्की एक लेता हूँ, चाय का चुस्की से पीने का मज़ा है। सो, हमारे पास तीन किस्म के यहाँ पे encoding हो गई, label encoding, one hot encoding और हमारे पास ऑर्डिनल encoding. तीन हमने टाइप्स यहाँ पे पढ़ ली, label encoding number one, number two one hot encoding, और मैं यहाँ पे तीसरी भी लिख देता हूँ which is कौन सी है जनाब, ऑर्डिनल encoding, राइट। अब ऑर्डिनल encoding के बाद आपके पास एक और किस्म की encoding भी है जिसको हम बाइनरी encoding बोलते हैं।
बाइनरी encoding क्या करती है बेसिकली, ये आपकी hashing plus one hot encoding इन दोनों के अंदर चलती है, where categories are first converted into numeric labels and then those numbers are covered into binary code. ठीक है, जैसे आपके पास ये वन हॉट encoding हुई है ना, इसी तरीके से इसमें थोड़ी सी चेंज करके आपका जो ये जो वेरिएबल है ना, इसको बाइनरी encoding में, जैसे ये ज़ीरो है, ये वन है, ये ज़ीरो ज़ीरो हो गया, इसी तरीके से बाइनरी इनकोडर भी काम करता है, लेकिन इसके अंदर आप डायमेंशनलिटी को रिड्यूस करते हैं। अब आपने देखा कि एक कॉलम यहाँ से चार कॉलम में कन्वर्ट हो रहा है। बाइनरी इनकोडर के अंदर ये चार कॉलम से भी कम कॉलम्स में सारी चीज़ें कन्वर्ट होंगी, से फॉर एग्जांपल दो के अंदर हो जाती हैं। तो आप जब बाइनरी encoding करेंगे तो डायमेंशन कम होगी, लेकिन इसी तरीके से आपका आइडेंटिटी मैट्रिक्स तो नहीं बनेगा, लेकिन ये चार कॉलम दो कॉलम्स के अंदर आ जाएंगे। ठीक है, यानी कि अगर वन ज़ीरो लिखा हुआ है तो इस तरीके से आएगा, ज़ीरो वन लिखा है तो इस तरीके से आएगा दूसरा कॉलम, फिर अगर वन ज़ीरो इसके साथ फिर दोबारा है तो आपका तीसरा वेरिएबल आ जाएगा, and then fourth one would be zero one. So at the end आप दो दो कॉलम को मर्ज कर रहे हैं, एक दो एक दो। ठीक है, we will see with example in Python जब हम इसको चेक करेंगे। फिर एक और हमारे पास पांचवी टाइप है encoding की, which is called as frequency और काउंट encoding, फ्रीक्वेंसी और काउंट encoding. ठीक है, अब आपके पास पूरा डेटा एक आ गया, ये आपका पूरा डेटा है। ठीक है, और इसमें कोई आठ सौ इक्यानवे रोज हैं, आठ सौ इक्यानवे रोज हैं। ठीक है, अब आपका पहला कॉलम है जनाब नेम का, से फॉर एग्जांपल मैं सेम एग्जांपल रखता हूँ। पहला नाम आ गया जी नेम का, इसमें नेम है जी अम्मार, इसमें आ गया हारिस, और यहाँ पे आ गया एहतिशाम। ठीक है, ये तीन नाम आ गए। अब तीन नामों का जो काउंट है ना, वैल्यू काउंट, आपने हर, हर किसी को वो असाइन कर देना। से फॉर एग्जांपल अम्मार आ रहा है सिक्सटी सेवन, सिक्सटी सेवन दफ़ा, बाकी हारिस आ रहा है दो सौ तिरपन दफ़ा या दो सौ पैंतीस या दो सौ तिरपन दफ़ा, और जो लेफ्ट ओवर आपके पास बचते हैं वो आ जाता है से फॉर एग्जांपल फाइव हंड्रेड समथिंग। मैं फाइव हंड्रेड लिख देता हूँ, बट we will see, क्योंकि कुछ और भी वैल्यूज़ इसमें एम्प्टी भी हो सकती हैं। सो ये आप इन, इन, इनके जो नंबर आ रहे हैं तीनों के, वो नंबर उठा के लिखते हैं, बजाय इसके कि आप ज़ीरो वन लिखें, आप बाकायदा उनके फ्रीक्वेंसी काउंट नंबर वहाँ पे लिख देते हैं। This is another encoding type, लेकिन बहुत कम यूज़ होती है। अब हमारे पास हो क्या रहा है यहाँ पे, आपको encoding करनी पड़ती है, यानी कि कैटेगोरिकल वेरिएबल को न्यूमेरिक के अंदर कन्वर्ट करना पड़ता है, और उसके लिए आपके पास पांच किस्म के तरीके हैं। पहला तरीका है लेबल encoding, दूसरा है one hot encoding which are very important, label and one hot encoding बहुत ज़्यादा चलता है, ऑर्डिनल encoding है, बाइनरी encoding एंड then frequency या काउंट encoding. ये पांच टाइप हैं आपके पास तरीके। अब हम ये करते क्यों हैं, why do we need to encode the data, that's the question, why do we need to encode the data और फीचर्स। <coughs> ज़रूरत क्यों पड़ी कि डेटा को हम कोड करें? इनकोड करने का मतलब ये है कि डेटा को हम नंबर्स में लिखें, ठीक है, इनकोड करें, डेटा को नंबर्स में लिखें। ये ज़रूरत क्यों पड़ी? That's our question. और अब वो देखते हैं कि क्यों ज़रूरत।